दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज हम बात करेंगे hcs के प्रीवियस ईयर पेपर। hcs के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं, लास्ट पिछले पंद्रह सालों में जो भी आपके एग्जाम हुए हैं hcs के, उसके बारे में बात करेंगे। उसकी जो PDF है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। जितने भी आपके एग्जाम हुए हैं टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना भाई, Quality Guidance by Ranbir Singh। आप सर्च करके भी जा सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है। यही हमारे YouTube channel का नाम है, यही टेलीग्राम का है। बात करेंगे एग्जाम के लेवल की, आपका एग्जाम का लेवल क्या रहा है, किस सब्जेक्ट से, जो आपके जीएस के सब्जेक्ट हैं, history, polity, geography, economy, environment, इन सबसे कितने प्रश्न पूछे जा-, जाते हैं, किसका रेशियो सबसे ज़्यादा रहा है, यानी कि आपको सबसे ज़्यादा फोकस किस पे करना चाहिए। और एच एस प्री की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे। पहले मैं आपको इसके लेवल की बात कर लेते हैं। ये पूरी की पूरी मैंने इस लिस्ट बना रखी है, कितने क्वेश्चन कहाँ से आए हैं। ये है पिछली बार का जो आपका एग्जाम हुआ था hcs 2024 का, नोटिफिकेशन आपका 2023 में आया था, ठीक है, एग्जाम आपका 2024 में हुआ था। ये कॉपी है जो आपको टेली, अ, उस पर भी जाके देख सकते हैं HPSC की वेबसाइट पर। ये फर्स्ट क्वेश्चन है इसका। अगर हम लेवल की बात करें, periodic labour force survey report के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। फर्स्ट आपकी स्टेटमेंट दे रखी है, सेकंड वाली दे रखी है, उसके बाद आपको ये ऑप्शन दिए हुए हैं। फिफ्थ वाला ऑप्शन है, अगर आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करते तो ये आपको कंपलसरी है भरना, ये तो आपको पता ही होगा, नहीं तो फिर वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग आपके लागू होते हैं। पर देखिए, अगर आप इसके लेवल को देखें, जितने भी आपके प्रश्न आए हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चन आप देख सकते हैं, कोई भी आपका फैक्ट वाला क्वेश्चन नहीं है, सारे के सारे आपके कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन हैं। फैक्ट उसके बीच, बीच में पूछे जरूर गए हैं, लेकिन जितने भी क्वेश्चन हैं आपके सीधा का सीधा फैक्ट नहीं पूछा गया, सारे के सारे क्वेश्चन आपके कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन हैं। चाहे आप ज्योग्राफी के देख लो, चाहे हिस्ट्री के क्वेश्चन देख सकते हो, ठीक है। जितने भी आप क्वेश्चन देखोगे, मैं अभी आपको एक तो क्वेश्चन ज्योग्राफी का दिखा देता हूँ। जैसे इसमें जो क्वेश्चन आए हुए हैं तो डिटेल में आपको चीज़ें मतलब कि पढ़नी पड़ेंगी। एक मैं अब जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें, जैसे रागी वर्षा आधारित फसल है, अधिकतर काली मृदा में अच्छे से बढ़ती है, ठीक है। रागी के बारे में फिर आगे दे रखा है, फिर शुष्क क्षेत्र की फसल है, ये चीज़ें हैं। ये चारों के चारों फैक्ट आपको पता होनी चाहिए, तभी आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, ठीक है। अगर आपने मिट्टियाँ अच्छे से पढ़ रखी हैं, कहाँ कहाँ होती है, ठीक है, फसलें अच्छे से पढ़ रखी हैं, तभी आप इस क्वेश्चन का आंसर दे। सारे के सारे क्वेश्चन देख सकते हो आप, हिस्ट्री के भी देख सकते हो, पॉलिटी के, ज्योग्राफी के, इकोनॉमी के, सारे क्वेश्चन जो हैं वो आपके कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन हैं, कोई भी आपका फैक्ट वाला क्वेश्चन नहीं है। तो ये कॉन्सेप्ट आपके तभी क्लियर हो सकते हैं जैसे आपने पूरी की पूरी एनसीईआरटी डिटेल में पढ़ रखी है, ठीक है। उसके बाद एनसीईआरटी क्लियर करने के बाद आपका बेस क्लियर है, रेफरेंस बुक आपने अच्छे से पढ़ रखी है, एक एक चैप्टर आपने क्लियर कर रखा है, और फिर आपने जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपने लगा रखे हैं। देखिए इनके लिए मैंने लिस्ट पूरी की पूरी बता रखी है आपको, कौन सी एनसीईआरटी पढ़नी है, कौन सी आपको रेफरेंस बुक पढ़नी है, आप हमारे YouTube channel पे बन जाए, मिल जाएगी। और इसके लिए मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है 2025 की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, टारगेट दो हज़ार पच्चीस HCS 2025 के लिए पूरी की पूरी लिस्ट मैंने बनाई हुई है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन है, वन डे एग्जाम नहीं है कि आपने सीधा सीधा फैक्ट रट लिया और आपने उस क्वेश्चन का आपने आंसर दे दिया, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि सीधा फैक्ट रटने से आपका क्वेश्चन, जब तक आपको चैप्टर पूरा क्लियर नहीं है तभी आपका क्वेश्चन क्लियर होगा, और ये वन डे एग्जाम नहीं है भाई, सीधा सीधा फैक्ट से हो जाएगा। दूसरी चीज़ है जो बच्चे बार बार पूछते रहते हैं नोटिफिकेशन कब आएगा। देखिए सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ देखने से आपका एग्जाम क्लियर नहीं होगा, उसके बारे में मैंने आपको चीज़ बता रखी है कि आपका जो भी नोटिफिकेशन है वो दिसंबर में आएगा। बार बार उन चीज़ों पर वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। अभी आपके पास दो तीन महीने हैं तैयारी करने के, आप अच्छे से उस पर तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो न्यूज़ से आपका एग्जाम नहीं निकलेगा, एग्जाम निकलेगा आपकी तैयारी करने से। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्वेश्चन कितने कितने कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये सारी की सारी चीज़ें ये PDF मैं पूरी की पूरी डाल दूंगा, आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना। अच्छा, अगर आप एनसीईआरटी बेसिक से पढ़ना चाहते हो भाई, कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हो, अगर आप खुद से करना चाहते हो अच्छी बात है। अगर आप मेरे साथ करना चाहते हो एनसीईआरटी, एक दूसरा चैनल है जैसे मैंने अभी शुरू किया है उसका, दिल्ली वाला Ranbir Singh, दिल्ली वाला अगर आप सर्च करके जाओगे Ranbir Singh तो ऐसे करके सर्च करके जा सकते हो। और दूसरा इस, मैंने टेलीग्राम पे लिंक भी डाला था इसका, ठीक है, एक वीडियो का लिंक डाला था, वहाँ से भी आप जा सकते हो। टेलीग्राम तो जरूर ज्वाइन कर लेना भाई, सारी PDF आपको वहीं पे मिलेंगी और PDF बिल्कुल फ्री होंगी, कोई पेड PDF नहीं है, कोई टेलीग्राम भी पेड नहीं है वहाँ पर, ठीक है। तो एनसीईआरटी पढ़नी है वहाँ पर, एनसीईआरटी मंडे से शुरू हो जाएंगी। अब बात कर लेते हैं पिछले पंद्रह सालों में जो आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये मैं आपको चीज़ दिखा दूँ। ये दो हज़ार बाईस का है, दो हज़ार बाईस में आपका एग्जाम हुआ, दो हज़ार तेईस में आपका एग्जाम हुआ, और लगातार हो रहे हैं दो हज़ार बाईस, तेईस में, दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार इक्कीस वाला जो कैंसिल हो गया था यही एग्जाम दो हज़ार बाईस में हुआ था आपका, लेकिन एग्जाम हुआ था दो हज़ार इक्कीस में भी। दो हज़ार उन्नीस में हुआ, चौदह में हुआ, ग्यारह में हुआ। यहाँ से जो है इसका ट्रेंड बदला है पूरा का पूरा। ट्रेंड बदलने का मतलब क्या है, यहाँ से जो इसका लेवल है क्वेश्चनों का वो बिल्कुल बदल गया है। जितने भी आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनका एग्जाम का लेवल बदल गया पूरा का पूरा। इससे पहले जो सीधे फैक्ट वाले क्वेश्चन पूछे जाते थे, हालांकि क्वेश्चन उसी रेशो में पूछे जा रहे हैं। जैसे हिस्ट्री की हम बात करें, हिस्ट्री में जो क्वेश्चन है, हिस्ट्री में इंक्लूड आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन भी हैं। पिछली बार जो क्वेश्चन पूछे गए हैं बाईस क्वेश्चन पूछे गए हैं। उससे पहले दो हज़ार तेईस में आपके सत्ताईस क्वेश्चन पूछे गए थे। दो हज़ार बाईस वाले में जो रिपीटेड हुआ था पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी कि दो हज़ार इक्कीस का जो कैंसिल हो गया था ये दोबारा दो हज़ार बाईस में होता। इसमें बाईस क्वेश्चन पूछे गए, उन्नीस में चौबीस पूछे गए, दो हज़ार चौदह में इक्कीस पूछे गए और दो हज़ार ग्यारह में आपके उन्नीस क्वेश्चन पूछे गए। यानी इसका जो रेशो रहा है दो हज़ार ग्यारह को अगर हम छोड़ दें तो बीस प्लस ही रहा है। बीस प्लस क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं ना, ट्वेंटी से ज़्यादा ही क्वेश्चन हिस्ट्री से आपके पूछे। तो हिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़नी है।
ठीक है, चाहे वो ओल्ड एनसीईआरटी हो चाहे नए वाली हो, नए वाली से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, ओल्ड एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। दूसरे नंबर पर है साइंस। साइंस ठीक ठाक पूछा जाता है HCS में। साइंस और साइंस में साइंस टेक भी है। अठारह क्वेश्चन इस बार पूछे गए हैं। पिछली बार थोड़े कम क्वेश्चन आए थे, बारह क्वेश्चन आए थे। उससे पहले आपके चौबीस क्वेश्चन थे और 2021 में जो कैंसिल हुआ था इसमें बारह क्वेश्चन थे। उसके पहले भी उन्नीस, बाईस रहे हैं 2014 में और तेरह रहे हैं। यानी कि इसका जो रेशियो अगर हम देखें तो पंद्रह से बीस के बीच में रहा है। पंद्रह से बीस के बीच में क्वेश्चन आपके साइंस के आते ही आते हैं। इससे ज़्यादा भी चले गए, जैसे चौबीस चले गए यहाँ पर। फिर ज्योग्राफी है। ज्योग्राफी में आपके पिछली बार, इस बार आए हैं सॉरी सोलह क्वेश्चन। पिछली बार ज़्यादा थे इक्कीस, उससे पिछली बार भी इक्कीस थे। दो हज़ार इक्कीस में तेरह क्वेश्चन थे, उन्नीस में आपके पंद्रह थे, चौदह में आपके बाईस क्वेश्चन थे और दो हज़ार ग्यारह में चौदह क्वेश्चन थे। इसका भी पंद्रह से बीस का रेशियो है आपका। फिर है पॉलिटी। पॉलिटी के इस बार अच्छे से क्वेश्चन पूछे, और अगर आप पॉलिटी के क्वेश्चन देखोगे बहुत डिटेल में क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर आपने लक्ष्मीकांत अच्छे से डिटेल में पढ़ रखी है तभी आप इन क्वेश्चन के आंसर दे पाओगे, साथ में वेरेक्ट के साथ। सत्रह क्वेश्चन पूछे गए, उससे पहले आपके सोलह क्वेश्चन थे। दो हज़ार बाईस में थोड़े कम क्वेश्चन आए, आठ क्वेश्चन। उससे पहले उन्नीस, फिर दस दस क्वेश्चन है इस यहाँ पर। इसका भी पंद्रह से बीस का रेशियो है आपका। तो यानी कि अगर आप ये चारों के चारों अच्छे से पढ़ लेते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको 2024 का एग्जाम उससे पहले ही बताया था, 2023 से पहले भी आपको बताया था। इन चारों का अगर हिस्ट्री, साइंस, ज्योग्राफी, पॉलिटी, तो ये जो आपका रेशियो है 60 से 70 के बीच में चला जाता है। ठीक है, बेसिक जो है, जो बच्चे करंट के बारे में बार बार पूछते रहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो किससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा, जाते हैं आपके। ठीक है, 60 से 70 क्वेश्चन आपके यहीं पर हो जाते हैं, हिस्ट्री से, साइंस से, ज्योग्राफी से, पॉलिटी से। अगर आप ये चारों के चारों अच्छे से पढ़ लेते हो तो। उसके बाद जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर आपका इकोनॉमी का है। इकोनॉमी में क्वेश्चन नौ क्वेश्चन आए थे पिछली बार, उससे पहले आठ क्वेश्चन थे, नौ थे, पाँच क्वेश्चन थे, फिर आठ, फिर सात, फिर चौदह क्वेश्चन। इसका जो रेशियो है आपका आठ या दस के बीच में यही रेशियो रहता है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आए। और दूसरा ये है, इकोनॉमी के जो क्वेश्चन आते हैं वो ज़्यादातर करंट से जुड़े हुए होते हैं, मिक्स थोड़ा सा बेस थोड़ा सा करंट से जोड़ करके पूछा जाता है। ये करंट्स भी अगर आप ठीक ठाक पढ़ लोगे तब भी हो जाएगा साथ साथ में। करंट अफेयर, जो सीधे करंट अफेयर के क्वेश्चन है वो इस बार नौ क्वेश्चन पूछे गए थे। उससे पहले 2023 में आपके चार क्वेश्चन थे, 22 में आठ क्वेश्चन थे, और जब जो कैंसिल होता उसमें उन्नीस क्वेश्चन जरूर आए थे आपके। उससे पहले दस से पाँच और छः। करंट के ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते और कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन होते हैं। फिर है आपका हरियाणा। हरियाणा से इस बार भी भाई छः ही क्वेश्चन पूछे गए सिर्फ मात्र।
पिछली बार दस क्वेश्चन पूछे गए थे तेईस में, थोड़ा ठीक हुआ था। उससे पहले तीन प्लस एक जो जुड़ा हुआ क्वेश्चन था, तीन चार क्वेश्चन थे, और पहले चार थे, उससे पहले दस, सात और सबसे पहले उन्नीस क्वेश्चन थे। तो हरियाणा का रेशियो जरूर पढ़ना चाहिए। हरियाणा के जो क्वेश्चन पूछे थे वो बच्चे कहते हैं हरियाणा के जो बेसिक मिलाओगे और आप करंट के पीछे ही पड़े रहते हो हरियाणा के, तो आप खुद देख सकते हो PDF कितने क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, और वो भी ऐसे ट्रेडिशनल क्वेश्चन पूछे जो हरियाणा का व्यक्ति वही इसको थोड़े से कर सकता है क्वेश्चन, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। हालांकि इसके लिए मैंने आपको बुक्स भी बता रखी है, अरिहंत वाली बुक है, अगर आप बेस बेस भी पढ़ लोगे तब भी आपके क्वेश्चन हो जाएंगे। यहाँ पर हरियाणा क्वेश्चन का रेशियो कम ही रहा है, हरियाणा क्वेश्चन का रेशियो ज़्यादा होना चाहिए। जैसे कि सभी स्टेट you, अगर आप पीसीएस की बात करें, सभी स्टेट ने अपने क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ा दिए हैं, जितने तीस से चालीस के क्वेश्चन आते हैं, कहीं पर चालीस से पचास भी जा रहे हैं राजस्थान वगैरह में क्वेश्चन। और ऑप्शनल की जो बात हो रही थी, सभी स्टेट पीसीएस ने ऑप्शनल को हटा के अपना एक जो स्टेट का, स्टेट का पेपर भी लागू कर दिया है। ज़्यादातर स्टेट में यही चीज़ हो गई है। हालांकि हरियाणा में भी ऐसा होना चाहिए, कम से कम पीटी में सौ बीस से पच्चीस के क्वेश्चन, कम ज़्यादा नहीं तो बीस से पच्चीस क्वेश्चन तो पूछे ही जाने चाहिए हरियाणा से। खैर हम इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, ये वीडियो और ज़्यादा लंबा हो जाएगा आपका। तो ये है भाई, अगर आप hcs की सीरियस कैंडिडेट हैं, सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं, तो आपको इन पे फोकस करना चाहिए। History, science, science tech, geography और पॉलिटी, ये चार। अभी आपके पास समय है जब तक दिसंबर, मैंने बता ही रखा आपको, दिसंबर जब तक आपका नोटिफिकेशन नहीं आता, ठीक है। बार बार उस पर वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपको पता है आचार संहिता लगी है, और जिन बच्चों को कन्फ्यूजन हो, हो रहा है आचार संहिता का, भाई उसमें रिजल्ट आ सकता है, एग्जाम हो सकता है आपका, ठीक है। नोटिफिकेशन नहीं आएगा नया, अगर नोटिफिकेशन आ भी जाता है तो उस पर विवाद हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आप अपने दिमाग में बिठा लो, hcs की जो सीरियस कैंडिडेट, और न्यूज़ देखने से आपका एग्जाम नहीं निकलेगा। अब बात कर लेते हैं हम hcs प्री की कट ऑफ की। hcs प्री की कट ऑफ कितनी जाती है, पिछले तीन चार सालों की जो कट ऑफ है वो इस पर डिस्कशन करें। देखिए hcs प्री का सेकंड जो पेपर है सी सेट वाला, वो तो क्वालिफाइंग आपको पता ही है, और hcs जो मेंस के नंबर है वो भी आपको PDF पूरी की पूरी मिल जाएगी, ऑफिशियल साइट पे भी मिल जाएगी, टेलीग्राम पे अगर आप चाहिए तो मैं डाल दूंगा। hcs प्री की कट ऑफ की बात करें जीएस वाले पेपर की, जिसके आधार पे आपकी कट ऑफ बनती है, तो ऑफिशियल कट ऑफ एक बार भी hcs ने नहीं दी है, ठीक है। ऑफिशियल कट ऑफ आपकी कोई भी नहीं है। जो कट ऑफ मिनिमम से मिनिमम गई है और जो बच्चों के हुए हैं तो जानकारी में हैं, या जो जिन्होंने शेयर किए हैं अपने नंबर, या मैं खुद की भी बात करूं, तो आपको सिक्सटी प्लस मान के चलनी है कट ऑफ, सिक्सटी प्लस। अब हम बात करें तो फिफ्टी एट पे भी कुछ बच्चों का हुआ है, जैसे पिछली बार के अगर हम प्री की बात करें फिफ्टी एट पे भी हुआ, इस बार सिक्सटी प्लस में गई है। पिछली बार की बात करें फिफ्टी एट, ये जो अंतर रहता है एक दो नंबर का, ये अंतर रहता है आपका ऑफिशियल आंसर की पे जो हम ऑब्जेक्शन लगाते हैं, एक दो क्वेश्चन जो डिलीट हो जाता है या उनके आंसर बदल जाते हैं उससे। तो कट ऑफ जो है, जो मिनिमम से मिनिमम कट ऑफ है, जितनी भी जानकारी है मेरी जानकारी में है या मैं खुद की बात करूं तो सिक्सटी मान के आपको चलनी है कट ऑफ, मिनिमम से मिनिमम। इसका जो आपका टारगेट है hcs प्री का, जो आपका टारगेट है वो सिक्सटी प्लस का रहना चाहिए, बल्कि सिक्सटी फाइव प्लस का रहना चाहिए।
वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग है, ये भी आपको पता होगा। वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग और फिफ्थ ऑप्शन वाला भी आपके पास समस्या है एक तरह से, क्योंकि आपको वो भरना ही भरना है, अगर आप नहीं भरोगे वहाँ पर भी आपकी वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग लागू हो जाती है। ठीक है, तो ये है सिक्सटी आपको मान के चलनी है मिनिमम कट ऑफ। ये मैं जर्नल की कट ऑफ बता रहा हूँ, बाकी S C S T O B C अपनी उसी हिसाब से लगा लें, दो दो चार चार नंबर जो भी कम है। ठीक है, तो कट ऑफ कम नहीं जाती क्योंकि पोस्ट आपकी कम होती है, जितनी भी पोस्ट होती है उसका बारह गुना, मान लो कि एक सौ पाँच सौ पोस्ट हैं तो इसका बारह गुना ही बच्चे आपके मेंस में बुलाए जाते हैं। जैसे बारह सौ बच्चे ही मेंस, तो कम से कम बच्चे मतलब के मेंस लिखते हैं, तीन गुना आपके इंटरव्यू में बुलाए जाते हैं जितनी पोस्ट होती है। भले ही पिछली बार आपने देखा होगा, भले ही पोस्ट खाली रह जाए, एक वो कंडीशन है फोर्टी फाइव परसेंट वाली, वो मैंने एग्जाम पैटर्न में आपको चीज़ें सारी की सारी क्लियर कर रखी हैं, तो इस वजह से चाहे पोस्ट भी आपकी खाली रह जाती है कई बार। तो ये मेंस मेंस की कट ऑफ की बात करेंगे तो मेंस पे जब मैं डिस्कस पूरी वीडियो बनाऊंगा आपको, पूरी डिटेल्ड वीडियो, उसमें मैं आपको बता दूंगा। पीटी कट ऑफ आपको सिक्सटी मान के चलनी है, वही है फिफ्टी एट पे भी हो जाता है, सिक्सटी टू पे भी चला जाएगा, इसके आसपास रहेगी आपकी जो कट ऑफ है। दो हज़ार पच्चीस में भी यही रहेगी, दो हज़ार चौबीस में भी यही रही, दो हज़ार तेईस में भी यही रही, दो हज़ार इक्कीस में भी इसके आसपास ही रही। तो इतने ही एग्जाम का लेवल मैंने आपको बताई है, लेवल यही रहता है। ठीक है, और की क्वेरी हो इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर बच्चे एनसीईआरटी डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, एनसीईआरटी बेसिक से शुरू करना चाहते हैं एनसीईआरटी, तो आप हमारे दूसरे चैनल दिल्ली वाला Ranbir Singh, दिल्ली वाला Ranbir Singh सर्च करके जा सकते हो, उसका लिंक भी मैंने दिया था टेलीग्राम पे। और जिन बच्चों को मेंस की वो चाहिए, मेंस के जो पेपर हैं आपके ऑप्शनल के या जीएस के, हिंदी इंग्लिश के, ठीक है, वो सारे के सारे आपको टेलीग्राम पे ही मिलेंगे। ठीक है, मैं जल्दी डाल दूंगा जो दो हज़ार चौबीस वाले हैं, इससे पहले के तो मैंने डाले हुए हैं सारे, दो हज़ार चौबीस वाले आपको वहाँ पर मिल जाएंगे सारे के सारे पीडीएफ। टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है Quality Guidance by Ranbir Singh, आप सर्च करके जा सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा। जिनको एनसीईआरटी पढ़ने हैं मैं दोबारा से बता देता हूँ, हमारा चैनल है दिल्ली वाला Ranbir Singh, ठीक है, उसका लिंक भी मैंने दिया था, आप सर्च करके भी जा सकते हो, दिल्ली वाला Ranbir Singh. वहाँ पे एनसीईआरटी मंडे से आपकी शुरू हो जाएंगी। फिर भी आपकी कोई क्वेरी हो, किसी तरह का क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हैं। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।